लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर का हम सीडेरों करेंगे डेरा हिंसा में अब तक 32 लोगों की मौत का आंकड़ा सामनी आया है डेरा हिंसा में मृत की संख्या बढ़कर 32 हो गई है इनमें 28 की मौत पंचकुला में हुई है अभी तक केवल एक शब की ही शेनाक्त हो पाई है बाकी सब अग्यात हैं ये जानकारी हर्यान सरकार ने हाई कोट को दी है जगविंदर पठ्याल हमारे संबाद दाता जूट चुके है जानकारी के साथ जगविंदर मौत का आंकड़ा 32 पहुचा जी हाँ ये 32 लोग जो मरे है चित्रा इनमें से 28 जो है वो पंचकुला में इनकी मौत हुई है और बाकी लोगों की सिर्सा और बाकी जगाओं से अलगलग जगाओ पर जो खटनाई हुई उनमें मौत हुई है तो फुल 32 का आंकड़ा हाई कोट को बताया गया है ये टोल अब बढ़ गया है और खास बात यह है कि इसमें से पहचान अभी तक सिर्फ एक ही आदमी की हो पाई है 31 लोगों की अभी भी कोई पहचान नहीं है अभी तक उनकी बॉडिस को क्लेम करने वाला कोई नहीं आया है इसके इलाबा पंचकुला में 524 लोगों पहरासत में लिया गया है जो ये पूरा उफद्रब हुआ था उसके बाद 24 गाडियां पकड़ी गई है पांच पिस्टल पकड़े गए है और पिस्टल के 79 89 कार्टूस पकड़े गए है दो राइफल पकड़ी गई है उनके बविंजा कार्टूस है हौकी, डंडे, पेट्रोल बम ये तमाम चीजें वहाँ पकड़ी गई है ये हाई कोड़ को बताया गया है और इस पूरे सिल्सले में जो कल हिंसा हुई थी उसमें आठ एफ़ एर दर्ज की गई है ये हर्याना सरकार ने जानकरी अब तक लिखे तौर पर हाई कोड़ को दी है चित्रा शुक्रिया जगविंदर इस पूरी जानकारी के लिए पुलिस ने 24 गाड़िया भी बरामत की है लेकिन जो सबसे बड़ी खबर है वो ये 32 हो चुका है मरने वालों का अंकड़ा